सवाल ये भी है कि आखिर कॉंग्रेस सर्जिकल स्ट्राइक का नाप सुनते ही एर स्ट्राइक का नाप सुनते ही इतना गवड़ा क्यों जाती है कि इतना गवड़ा क्यों जाती है आप रजिकल स्ट्राइक सुनते ही आपका सिलना गवड़ा क्यों जाता है है स्ट्राइक सुनते ही आपका गड़ो होता है गवड़ा है हर हिंदुस्तान को भिवान होता है गवड़ा है सिलना का मान बढ़ता है गवड़ा है भीयों का नाम बढ़ता है कि बढ़ता है भाई और मैंनो जिस प्रता से सेना के पती कॉंग्रेस का रविया रहा है ये देखते हुए मेरा विश्वास भक्ता हो गया है कि कॉंग्रेस को कभी भी भी देश की सेना पर भरोसा नहीं था हारे भीर सहीनिकों के भरागरम पर उनकी शक्ति पर उनके कॉंचन को हमेशा कॉंग्रेस ने कम कर दिया था उस पर वह ने संद्रे किया इसलिए कॉंग्रेस ने सेना को आतनक्यों के खिराब कठोर कदम उठाने से रोका उनको लगता था कि सेना को कहके करो और 1962 जैसा हो जाएगा तो भी देश कॉंग्रेस नहीं हमेशा दूप जाएगी इसलिए कॉंग्रेस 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 ने हमेशा हमारी सेना कितनी महार है कितनी सामत्वान है इस बात को समझाई थे कॉंग्रेस ने सेना को उप्यों क्या दिया है हम सेना की तागत राष्ट रक्षा में लगाते हैं कॉंग्रेस के लिए आर्मिक क्या है कॉंग्रेस के लिए सेना क्या है सिर्फ मज़रा उनकी यह कमाई का साथ है कमाई का साथ है रश्णा सोदों में रश्णा सोदों में चाहे कोफोर्ट हो चाहे सम्मरीद हो चाहे महिरी कॉप्टर हो मलाइक खाने के सिवाए उनके भी सेना का कुछ भाहत्व ही नहीं दूसरी एक बढ़ी बहुत बढ़ी वज़ा रही कॉंग्रेस की वोट्मेंक पॉलिक्स इसी पॉलिक्स की वज़ा से कॉंग्रेस में हमारे भी सहीकों के साथ नयाय नहीं किया देश के साथ नयाय नहीं किया फाज भी जब वो सर्जिकल स्टाइप पर सवाद खाते हैं एर स्टाइप पर सवाद खाते हैं तो अपनी नाकामी चीपा रहे होते हैं अपना बूर्द में गजाने की फिरात में होते हैं